साथियों, ये फसलों के सुधार की कड़ी में बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, जिसमें कि हम जानेंगे फास्फोरस के बारे में। पहली वीडियो में हमने नाइट्रोजन के बारे में जाना था और नाइट्रोजन में पौधा जितना ऊपर की तरफ विकास करता है, फास्फोरस उतना ही जड़ों पर कार्य करता है, पौधे में नीचे की तरफ कार्य करता है। तो आज जानेंगे फास्फोरस के बारे में। फास्फोरस होता क्या है, फास्फोरस कितने प्रकार का होता है और पौधे के लिए फास्फोरस का महत्व क्या है, फास्फोरस खाद मिट्टी में किस प्रकार से कार्य करता है, फास्फोरस की कमी के लक्षण क्या-क्या होते हैं और पौधे में फास्फोरस की कमी के मुख्य कारण क्या हैं, किस वजह से फास्फोरस की हमारी मिट्टी में कमी होती जा रही है, फास्फोरस की कमी को पूरा करने के लिए बहुत से जरूरी जो पोषक तत्व हैं वो कौन-कौन से हैं, किस अवस्था में देने चाहिए, कितनी मात्रा में देने चाहिए, किस प्रकार से देने चाहिए, इसके बारे में आज बहुत अच्छे से जानेंगे। तो बने रहिए वीडियो पर। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। साथियों, सबसे पहले पॉइंट में जानेंगे कि फास्फोरस होता क्या है और फास्फोरस को हम किस प्रकार से उपयोग में लाते हैं, कितने प्रकार का होता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि फास्फोरस है क्या। फास्फोरस एक रासायनिक तत्व है, लेकिन निकलता फास्फेट की खदानों से है और इसे हम पी से प्रदर्शित करते हैं, जैसे एन पी के। तो इसमें पी जो होता है वही फास्फोरस है और फास्फोरस को पी से इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये ग्रीक भाषा का शब्द है फास्फोरस, और इसे हम ग्रीक भाषा में फास और फोरस, यानी फास का मतलब होता है प्रकाश और फोरस का मतलब होता है धारक से। तो ये हमारी भाषा में तो भास्वर होता है और ग्रीक भाषा में ये फास्फोरस बोला जाता है, जिसे पी से प्रदर्शित किया जाता है, इसीलिए इसे पी बोला जाता है। साथियों, ये फास्फेट की चट्टानों से निकलता है, इसलिए इसे फास्फेट भी बोला जाता है, यानी फास्फोरस के साथ इसका दूसरा नाम फास्फेट भी है और इसे फास्फेट के नाम से भी जाना जाता है। फास्फेट को हम कई प्रकार से यूज करते हैं, जैसे DAP dia ammonium phosphate में यूज किया जाता है, SSP single super phosphate में यूज किया जाता है, रॉक फास्फेट में यूज करते हैं। तो इसे हम डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में रासायनिक तत्वों में यूज करते हैं। और अगर देखें ऑर्गेनिक में तो ये बहुत सारे जो वर्मी कंपोस्ट खाद होते हैं उनमें काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। साथियों, आप जानते हैं कि फास्फेट या फास्फोरस हमारे पौधों के लिए ज़रूरी क्यों है। तो साथियों, जैसा मैंने पहले बताया कि ये पौधे के नीचे की तरफ ज़्यादा कार्य करता है। ये पौधे में क्राउन रूट्स, जो सफ़ेद जड़ें होती हैं जो कि भोजन को जल्दी से एब्जॉर्ब करती हैं और पौधे को लाकर देती हैं, उन जड़ों का विकास तेज़ी से करता है। जड़ें ज़्यादा एरिया में फैली होती हैं तो वो ज़्यादा दूर से अपने भोजन को ग्रहण करने की क्षमता विकसित कर लेती हैं, जिससे पौधे में तेज़ी से विकास देखने को मिलता है। साथियों, जब जड़ें मजबूत हो जाती हैं तो ज-, मजबूत जड़ें पौधे को सीधा खड़ा रखने में सहायक होती हैं और पौधे के तने को बहुत तेजी से मजबूत करती हैं। और साथियों, सबसे बड़ा जो ये काम करता है, ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया तेजी से करता है। जो सूरज से इन्हें ऊर्जा मिलती है उस ऊर्जा को स्टोर करना और स्टोर करने के बाद में उसको पौधे के लिए अवेलेबल कराते रहना, ये DAP diammonium phosphate यानी फास्फोरस का मुख्य कार्य है।
इससे पौधे के डंठल बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं, जिससे कि फल छिटकते नहीं हैं और दूसरा पौधे के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत तेज़ी से विकसित हो जाती है। इससे पौधे जल्दी से रोगग्रस्त नहीं हो पाते हैं। साथियों, अगले टॉपिक में बात करते हैं कि फास्फोरस खाद मिट्टी में क्या कार्य करता है। साथियों, मिट्टी के अंदर जैसे ही फास्फेट या फास्फोरस को मिलाया जाता है तो ये सबसे पहला कार्य करता है कि एल्युमिनियम और सल्फर इन दोनों के बीच में रिएक्शन करके बहुत तेजी से मिट्टी के अंदर मिक्स होता है। और जब मिट्टी के अंदर ये मिक्स हो जाता है तो ये बहुत दूर तक नहीं फैलता, जितने एरिया में इसे डाला जाता है उतने ही एरिया में ये मिट्टी को उपजाऊ बनाने का कार्य करता है। साथियों, सबसे बड़ा जो इसका महत्वपूर्ण कार्य रहता है वो ये कि ये किरणों को स्टोर कर लेता है, सूरज से मिली ऊर्जा को अपने अंदर स्टोर कर लेगा और जैसे जैसे पौधे को ज़रूरत होती रहेगी वैसे वैसे ये पौधे को देता रहेगा। साथियों, इस प्रोसेस में सबसे मुख्य जो समस्या आई है वो ये है कि जितनी भी रिसर्च हुई है उनमें ये पाया गया है कि जो फास्फोरस की मात्रा है वो 0.2 से 0.3 परसेंट तक ही पाई गई है, लेकिन होनी चाहिए 0.8 परसेंट तक। अगर इतनी मात्रा फास्फोरस की मिट्टी में है तो वो ज़्यादा उपजाऊ सिद्ध होगी। साथियों, फास्फोरस की मात्रा मिट्टी से बहुत जल्दी से तेजी से गिरती चली जा रही है, इसीलिए किसान साथियों को सतर्क होने की ज़रूरत है। और यहाँ पर किसान साथी यदि अलर्ट रहेंगे तो अपनी मिट्टी को यहाँ उपजाऊ बनाए रखेंगे, क्योंकि फास्फोरस कम होने का मतलब है कि बिल्कुल उत्पादन डाउन हो जाना, उत्पादन पर सीधे इफेक्ट देखने को मिलेगा। साथियों, यहाँ आप बात कर लेते हैं कि फास्फोरस की कमी के लक्षण क्या-क्या होते हैं, पौधों में क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो सबसे मुख्य जो लक्षण होता है, ये पौधे के तने के बीच में पीलापन आ जाता है, जितना भी तना है वो पीला पड़ने लगेगा, ये सबसे मुख्य लक्षण होता है। दूसरा, पौधों का कलर बिल्कुल बैगनी हो जाता है, पत्तों का कलर बैगनी होने लगेगा, हरा कलर डार्क गहरा होगा, ग्रीन हो जाएगा, लेकिन उसमें बैगनी कलर के धब्बे भी दिखाई देने लगेंगे। ये एक बड़ा सिम्टम है, बड़ा लक्षण है। जो निचली पत्तियां होती हैं वो पीली पड़कर एक साथ सूखने लगती हैं और नीचे गिरने लगती हैं। साथियों, जड़ें पौधे की सूख जाती हैं या ग्रोथ नहीं करती हैं। जिस पौधे की जड़ें बिल्कुल झुंडी नुमा हो रखी हों, बढ़ नहीं रही हों, जिनमें क्राउन रूट्स ना हो, समझ लेना चाहिए कि इस पौधे में फास्फोरस की कमी है। साथियों, फास्फोरस की कमी के मुख्य कारण जान लेते हैं कि क्यों इतनी कमी फास्फोरस की अपनी खेती में देखने को मिल रही है। तो सबसे बड़ी समस्या जो देखने को मिल रही है वो है पानी का बह जाना। एक बार खेत में पानी भरने के बाद अगर पानी वहां से बह जाता है तो फास्फोरस की जितनी भी मात्रा होती है वो मिट्टी से बह कर बाहर चली जाती है। इसका विशेष ध्यान रखना चाहिए कि पानी को खेत से बाहर बहने ना दें। दूसरा एक बड़ा लक्षण होता है कि जब ज़्यादा हैवी सर्दी पड़ती है उस स्थिति में फास्फोरस की कमी बिल्कुल देखने को मिलती है। उस अवस्था में फास्फोरस कार्य नहीं कर पाता और वो पौधे को जल्दी से नहीं मिल पाता। ये सबसे बड़ी कमी देखने को मिलती है। तीसरी एक बड़ी समस्या है कि पोषक तत्वों की कमी हो जाना मिट्टी के अंदर, पीएच का डिसबैलेंस हो जाना। अगर आपकी खेती का पीएच साढ़े पाँच से सात पॉइंट दो के बीच में है तभी वो पौधे को एब्जॉर्ब हो पाता है, वरना पौधा फास्फोरस को ग्रहण ही नहीं कर पाता। और वो समस्याएं बिल्कुल सभी देखने को मिलती हैं जो कि हमारे खेत में खाद की कमी की वजह से होती हैं। साथियों, अब बात कर लेते हैं कि पौधों में फास्फोरस की कमी को तुरंत कैसे दूर कर सकते हैं, कैसे कंट्रोल कर सकते हैं बिल्कुल तुरंत। तो पीएच को ठीक करें सबसे पहले। तो खेत में अगर पीएच ज़्यादा हो रहा है तो फिटकरी डाल दें, तुरंत कंट्रोल होगा आठ से दस दिन के अंदर। साथियों, 5.5 से 7.2 तक के पीएच जो हैं वो सबसे अच्छे रहते हैं फसलों के लिए, तो इतना पीएच अपना मेंटेन करके जरूर रखें। साथियों, सबसे मुख्य जो पॉइंट है इस स्थिति में वो ये है कि जब आपको पता है कि पीएच आपका बढ़ा हुआ है तो उस अवस्था में अपने जितने भी पोषक तत्व हैं उन्हें स्प्रे के माध्यम से दे दें पौधे को, वो सबसे अच्छा रहता है। फास्फोरस की मात्रा भी अगर देनी है तो उसे भी स्प्रे के माध्यम से दे दें, नाइट्रोजन देना है स्प्रे के माध्यम से दे दें। अगर खेतों में मिट्टी में डालेंगे तो वो पौधे को नहीं एब्जॉर्ब हो पाएगा, अगर स्प्रे के माध्यम से देंगे पौधा उसे तुरंत ग्रहण करेगा, आपकी फसल अच्छी होगी। और धीरे धीरे आप मिट्टी का ट्रीटमेंट करते रहें जिससे कि पीएच आपका सही हो जाए। साथियों, आप जानेंगे कि फास्फोरस की मात्रा का परमानेंट इलाज क्या है, तो इसके लिए हमें गोबर की सड़ी गली खाद का उपयोग करते रहना चाहिए और दूसरा हमें सिंगल सुपर फास्फेट और डायअमोनियम फास्फेट, उसके साथ में हमें रॉक फास्फेट, तीनों में से किसी भी एक का उपयोग करते रहना चाहिए, लेकिन सही मात्रा में और कम मात्रा में ही उपयोग करें, वो ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर ज़्यादा मात्रा में डालेंगे तो वो भी हमारी फसलों के लिए नुकसानदायक सिद्ध होता है। और साथियों, अगर हम बात करें यहाँ पर हमारा जो जीवाश्म होता है, हमारी फसलों का जो जीवाश्म है, यानी कि जितनी पुआल होती है हमारी फसलों की, उसे हमें खेतों में जोत देना चाहिए। जुताई अगर उसमें कर देंगे तो उससे ज़्यादा फास्फोरस हमारी फसलों को देखने को मिलता है, इससे आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे साथियों।